भाद्रपद मास के शुक्ल पक्ष की सप्तमी से महालक्ष्मी उत्सव का शुभारंभ हो गया है। ऐसी मान्यता है कि माता लक्ष्मी के जिस रूप की पूजा की जाती है, वो जेठानी और देवरानी का है। अपने दो बच्चों के साथ वो इन दिनों मायके आती हैं। मायके में आने पर तीन दिन तक उनका भव्य स्वागत किया जाता है। पहले दिन स्थापना, दूसरे दिन भोग और तीसरे दिन हल्दी कुमकुम के साथ माता की विदाई की जाती है। इसके साथ ही महाराष्ट्रीयन समाज में छह दिवसीय गणपति उत्सव का भी समाप्ति हो जाती है। कई स्थानों पर महालक्ष्मी उत्सव बेहद ही उत्साह और उम्दा तरीके से मनाया जाता है। महालक्ष्मी उत्सव के दौरान लक्ष्मी जी के पंडाल को आकर्षक तरीके से सजाया जाता है। महालक्ष्मी की पूजा फूलहार बांधकर की जाती है। घरों में तरह-तरह के पकवान बनाए जाते हैं, साथ ही पूजा विशेष घर की बहुओं द्वारा की जाती है। महिलाएँ साथ में मिलकर ढोलक मंजीरों के साथ भजन कीर्तन गाती हैं। कहा जाता है कि लक्ष्मी की इन मूर्तियों में कोई भी बदलाव तभी किया जा सकता है जब घर में कोई शादी हो या किसी बच्चे का जन्म हुआ हो। माता की प्रतिमाओं के अंदर गेहूँ और चावल भरे जाते हैं, जो इस बात का प्रतीक है कि घर धन धान्य से भरा पूरा रहे।
ये महालक्ष्मी पर्व है। माता जी गणेश जी के घर ढाई दिन के लिए उनके मायके आती है और आज माता की स्थापना की गई है। आज अम्बाड़े की भाजी और भेजड़े की रोटी का नैवेद्य लगाया गया है। कल छप्पन भोग का नैवेद्य लगाया जाएगा और तीसरे दिन माता की विदाई कर दी जाएगी। यह महाराष्ट्रीयन और मराठों परिवारों में बहुत धूमधाम से मनाया जाता है। यह भादो मास की शुक्ल पक्ष की सप्तमी को माता की स्थापना की जाती है।